नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि bank Nifty कल मंडे के दिन तीन अक्टूबर को कहां पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। बट उससे पहले देखते हैं मार्केट ने फ्राइडे के दिन कहां पे कामकाज किया। दोस्तों, फ्राइडे को मार्केट ने हमें एक तो पहले फ्लैट ओपनिंग दी। ओपनिंग होते ही यहाँ पर मार्केट ने पहले ही कुछ मिनटों में ऊपर की तरफ एक हाई लगाया 37,760 का और इमीडिएटली मार्केट इसी लेवल पर नीचे आ गई। पहली अगर आप कैंडल को देख लेंगे तो ये 400 पॉइंट की कैंडल थी जिसने यहाँ पर मार्केट में एकदम पहले पांच मिनट में मूवमेंट दिखाई। इसके बाद दोस्तों मार्केट ने हल्के हल्के यहाँ पर देखिए डब्ल्यू भी बना, हल्के हल्के पुल बैक लेते हुए यहाँ ऊपर की तरफ एक सिनेरियो बनाया। 10 बजे के आसपास आरबीआई की मीटिंग थी जहां पर रेपो रेट हाइक हुआ बाय 50 बीपीएस पॉइंट्स और उसी के बाद आते ही यहाँ पर मार्केट में आरबीआई गवर्नर के कमेंट्स के बाद मार्केट बहुत ही ज़्यादा ऊपर की तरफ बुलिश हो गई और एक भी मौका नहीं दिया मार्केट ने नीचे आने का। दो बजे तक हम दिन के यहाँ पर दिन के तकरीबन हाई के आसपास पहुंच चुके थे। इसके बाद यहाँ पे मार्केट ने काफ़ी देर एक कंसोलिडेशन की। कंसोलिडेशन होने के बाद इसका यहाँ पर एक ब्रेकआउट हुआ, फिर मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट करती रही और उसके बाद फिर यहाँ पर लास्ट के आधे घंटे में हमें नीचे की तरफ कुछ मूवमेंट देखने को मिली। तीन बजे के बाद मार्केट के अंदर यहाँ फिर ऊपर की तरफ एक चैनल बना जिसमें 38,800 के आसपास जाकर टच किया। क्लोजिंग हमें मिली है 38,631 के आसपास। अब मंडे को क्या हो सकता है मार्केट के अंदर? तो दोस्तों मंडे को मार्केट के अंदर मैं आपको बता दूं कि ग्लोबल मार्केट्स, पहले इसकी बात कर लेते हैं। ग्लोबल मार्केट्स में अगर आप यूएस की मार्केट्स देखेंगे, डाउ जोन्स की मार्केट देखिए की बात करेंगे, नैस्डैक की बात करेंगे, तो आपको दोनों ही यहाँ पर नेगेटिव क्लोजिंग देती हुई नजर आई हैं। यहाँ पर डाउ जोन्स माइनस पाँच सौ पॉइंट बंद हुआ है, नैस्डैक यहाँ पर तकरीबन माइनस दो सौ पॉइंट बंद हुआ है और यहाँ डेफिनेटली एक आप गैप डाउन ओपनिंग मार्केट में एक्सपेक्ट कर सकते हो मंडे के दिन, अब बिग गैप डाउन। अब ये गैप डाउन किस लेवल तक आएगा दोस्तों? ये लेवल होगा मार्केट के अंदर 38,364 का। मतलब मुझे एंटिसिपेट है कि मार्केट यहाँ कहीं आपको एक ओपनिंग देगी 38,364 लेवल के आसपास। मतलब <clears throat> कम से कम 300 पॉइंट का आप गैप डाउन मान के चले मार्केट में आपको मंडे को देखने को मिल सकता है। तो फिर हमारी आगे की स्ट्रैटेजी क्या होगी, हम कैसे काम करेंगे दोस्तों? यहाँ पर इतना बड़ा गैप डाउन होने के बाद मार्केट के अंदर एक रिट्रेसमेंट आनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब यहाँ पे मार्केट एकदम गैप डाउन खुली, इसका मतलब ये नहीं कि आप इमीडिएटली यहाँ पर शॉर्ट कर लोगे। मार्केट में यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर आएगी और ये मार्केट आपको यहाँ वापस 38,500 के लेवल के आसपास आपको लेकर जा सकती है। तो फिर क्या करें दोस्तों? तब आपने ये करना है कि आपने थोड़ा वेट करना है जहां से मार्केट के अंदर हमारे पास क्लोजिंग आएगी। मतलब 38,000, 38,500, 38,510 के लेवल। अगर मार्केट इसको क्लोज करके निकलती है ऊपर 38,510 तो ही हम यहाँ पर कॉल की पोजीशन में बैठेंगे, नहीं तो हम अवॉइड कर देंगे। 38,510 के ऊपर अगर बाई चांस मार्केट ऊपर निकलती है तो आपके जो टारगेट्स होंगे bank Nifty में इंट्राडे में 38,600 और 38,725 तक के रह सकते हैं। आपको शॉर्ट तब करना है जब मार्केट यहाँ से अपनी रिट्रेसमेंट लेकर रिजेक्शन मिलती है और नीचे की तरफ आए तो आपने 38,400 के आसपास मार्केट में पुट खरीद लेनी है। ये तब लेना है जब मार्केट रिजेक्ट करके आ रही है, ये नहीं कि 38,364 के आसपास मार्केट ने ओपन किया, 400 में जा रही है, आपको लगा पुट लेना, नहीं, इसको लेने दीजिए ऊपर तक। 38,510 से अगर रिजेक्शन मिलेगी तभी हम यहाँ पर पुट की पोजीशन में पोजीशन बनाएंगे और एंट्री पॉइंट होगा 38,400 के आसपास। टारगेट्स आपके यहाँ पर फिर नीचे की तरफ 38,300 और 38,150 तक के भी इंट्राडे में रह सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आया होगा कि क्या सिनेरियो है, और लाइव स्ट्रीम को ज़रूर देखते रहें because Monday का दिन मार्केट में काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो लाइक का बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.